बार में प्री रंजन और आज की इस एपिसोड में IDFC First Bank के बारे में डिस्कस करेंगे जहां Fundraise को लेकर के आज Board की Meeting होनी थी वो Meeting हो चुकी है क्या Meeting रही आगे के क्या Trend दिखेंगे इसको समझे से पहले Premium टेलिग्राम को जोईन करें डिस्क्रिप्सन के लिंक से Account Open करें और वीडियो पसंद आये तो दोस्तों में जरूर सेयर करेंगे IDFC First Bank के आज जो Board के Meeting होने थे वहां Fundraise को लेकर के Board Meeting होनी थी जहां कंपनी ने 3200 3200 करोर के Fundraise को सुक्रिती मिली है यह कंपनी जो है एक्यूटी और डेट के शेयर होल्डर की हरी जंडी मिली कंपनी के मर्जर को लेकर के जहां कंपनी IDFC First Bank और IDFC Limited का मर्जर होने वाला है IDFC Limited के अगर 100 शेयर हैं तो IDFC First Bank के 155 शेयर मिलेंगे और IDFC Limited आने वाले कुछ दिनों के बाद बजार से डिसपेर होते दिखेगा यानि ट्रेडिंग होते नहीं दिखेगी यह मर्जर भी होने हैं और इस समय नंबस भी ठीक ठाक रहे थे आज कंपनी ने फन्रेज को लेकर के एलांग कर दिया है 3200 करोर को लेकर के लेकिन टेक्निकली ट्रेंड वीक है इस टॉक पास 6 मंथ से अंडर परफॉर्म है और इस समय मुझे लगता है कि मिनिमम 82 के लेवल को ब्रेक आउट करने दें सौट टर्म के ओपर्चुनिटी को गेन करने के लिए वहीं अगर लॉंग टर्म इन्वेस्टर है तो यह एक इन्वेस्टिंग ओपर्चुनिटी है जहां इस स्टॉक को इन बिट्विन 62 से लेकर के 70-74 के बीच के जो प्राइस उसको धीरे-धीरे एकुमिलेट करें आईसे श्या सिकूरेटी ने 95 के टार्गेट दिए तो मुझे लगता है कि मीडिययम टू लॉंग टर्म में ये आउट परफॉर्म करेगा और सोर्टू मीडियम टर्म अंडर पर्फॉर्म रह सकता है मुझे लगता है कि 82 के ओपर ही सो सकता है, I hope ये वीडियो इंफर्मिटिव रहा, thank you for watching this video